अभक्तों का संग एक आवश्यक विषय वाणीपीडिया से मनोवैज्ञानिक और सामाजिक एवं व्यवहार वैज्ञानिक पुरानी कहावतों से सहमत हैं। एक पंख वाले पक्षी एक साथ झुंड में रहते हैं और साथ ही हम अपनी संगति से जाने जाते हैं। हमारे दोस्तों का हमारी भावनाओं, सोच और व्यवहार पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। स्वयं को अच्छी संगति में रखने के उल्लेखनीय लाभों में मजबूत आत्मविश्वास और इच्छा शक्ति, बेहतर स्वास्थ्य और दीर्घायु, बेहतर वित्तीय योजना और सामान्य रूप से निर्णय लेना शामिल है। आध्यात्मिक जीवन में घनिष्ठ संगति शायद और भी अधिक महत्वपूर्ण है। हम अपनी धार्मिक प्रतिज्ञाओं और विश्वासों को बनाए रखने में मदद के लिए साथी भक्तों, हमारे चयनित सांगा या आंतरिक मंडल पर भरोसा करते हैं। यदि कोई अभक्तों के साथ घनिष्ठ संबंध बनाता है जो उसके अभ्यास का समर्थन नहीं करते हैं, तो इस बात की अधिक संभावना है कि उसका विश्वास प्रभावित होगा और समय के साथ वह पूरी तरह से खो सकता है। ऐसा कहा जाता है कि जो लोग पारगमन के मार्ग पर नहीं हैं, अभक्त हैं, उनमें अच्छे गुण प्रकट नहीं होते हैं। इसके विपरीत वे आमतौर पर सांसारिक विषयों और आत्मविनाशकारी आदतों से ग्रस्त होते हैं। अभक्त लोग आत्मपराजित जीवन जीते हैं और खुद को निचली इच्छाओं से मुक्त करने में असमर्थ होते हैं और इस प्रकार दूसरों का उत्थान करने में असमर्थ होते हैं। उनका साथ व्यक्ति को अंधकार और भ्रम की ओर ले जाता है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि Vani courts association of non devotees श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उदाहरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उदाहरण यहाँ महाराज परीक्षित द्वारा समझाया गया है कि भगवान का भक्त ही एकमात्र पूर्ण जीवित प्राणी है। भगवान का भक्त किसी का शत्रु नहीं होता, यद्यपि भक्त के अनेक शत्रु हो सकते हैं। भगवान का भक्त अभक्तों की संगति करना पसंद नहीं करता, हालांकि उनसे उसकी कोई शत्रुता नहीं होती। वह भगवान के भक्तों के साथ संगति की इच्छा रखता है। यह बिल्कुल प्राकृतिक है क्योंकि एक ही पंख के पक्षी आपस में मिल जाते हैं। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक नौ सोलह। यह समझा जाना चाहिए कि एक मध्यम अधिकारी, एक द्वितीय श्रेणी का भक्त कृष्ण चेतना से पूरी तरह आश्वस्त है, लेकिन शास्त्रीय संदर्भ के साथ अपने विश्वास का समर्थन नहीं कर सकता है। एक नवदीक्षित व्यक्ति अभक्तों की संगति करके नीचे गिर सकता है क्योंकि वह दृढ़ता से आश्वस्त और दृढ़ स्थित नहीं है। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला मध्य बाईस दशमलव सात एक एक वैष्णव, एक भक्त को गैर भक्तों के साथ घनिष्ठ संबंध को त्याग देना चाहिए। अभक्तों द्वारा दिया गया भोजन खाने से सावधानी पूर्वक बचना चाहिए। वास्तव में एक भक्त को किसी गैर भक्त से भोजन स्वीकार न करने में बहुत सख्त होना चाहिए, विशेष रूप से रेस्तरां या होटल या हवाई जहाज में तैयार किया गया भोजन। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला बारह दशमलव एक नौ पाँच। अपवित्र संगति क्या है? यह उस व्यक्ति के साथ संबंध है जो महिलाओं से बहुत अधिक जुड़ा हुआ है और ऐसे व्यक्ति के साथ है जो भगवान कृष्ण का भक्त नहीं है। ये अपवित्र व्यक्ति हैं।
व्यक्ति को भगवान के पवित्र भक्तों की संगति करने और अपवित्र अभक्तों की संगति से सावधानी पूर्वक बचने की सलाह दी जाती है। जो लोग कृष्ण के शुद्ध भक्त हैं, वे दो प्रकार के अभक्तों से दूर रहने में बहुत सावधान रहते हैं। भगवान चैतन्य की शिक्षा, अध्याय बारह। एक वैष्णव का पहला काम उन लोगों का साथ छोड़ना है जो कृष्ण के भक्त नहीं हैं और जो भौतिक चीजों, पत्नी, बच्चों, बैंक बैलेंस आदि से बहुत अधिक जुड़े हुए हैं। प्रहलाद महाराज भी भगवान से प्रार्थना करते हैं कि वे भौतिकवादी जीवन शैली से जुड़े अभक्तों की संगति से बचें। यदि उसे किसी से आसक्त होना ही है तो वह केवल एक भक्त से ही आसक्त होने की प्रार्थना करता है। श्रीमद् भागवत पाँच दशमलव एक आठ दस। जब तक कोई व्यक्ति नियामक सिद्धांतों और भगवान के पवित्र नाम का जप और श्रवण करने के संबंध में आध्यात्मिक गुरुवार के निर्देशों का पालन नहीं करता, वह शुद्ध भक्त नहीं बन सकता। मनुष्य अपनी मानसिक उलझनों से ही नीचे गिरता है। अभक्तों की संगति करने से मनुष्य नियमों को तोड़ता है और इस प्रकार नष्ट हो जाता है। चैतन्य चरितामृत मध्यलीला उन्नीस दशमलव एक पाँच सात। एक भक्त का सबसे प्रबल शत्रु आनंददायक भावना से महिलाओं के साथ संगति करना है। अभक्तों के साथ संगति की इसलिए भी निंदा की जाती है क्योंकि भक्ति के मार्ग पर यह भी एक दुर्जेय शत्रु है। व्यक्ति को पूरी तरह से कृष्ण के चरण कमलों के प्रति समर्पण करना होगा और महिलाओं और अभक्तों के प्रति आकर्षण छोड़ना होगा। चैतन्य चरितामृत मध्यलीला बाईस सारांश। एक भक्त के साथ संगति, कृष्ण की दया और भक्ति सेवा की प्रकृति व्यक्ति को सभी अवांछनीय संगति छोड़ने और धीरे धीरे भगवान के प्रेम के स्तर तक पहुंचने में मदद करती है। यह श्लोक शुद्ध भक्तों की संगति, कृष्ण की दया और भक्ति सेवा प्रदान करने को संदर्भित करता है। ये सभी व्यक्ति को अभक्तों की संगति और बाहरी ऊर्जा, माया द्वारा प्रदत्त भौतिक ऐश्वर्य को त्यागने में मदद करते हैं। चैतन्य चरितामृत मध्यलीला चौबीस दशमलव एक शून्य चार।